हेलो एवरीवन, ये है वीडियोज़ वर्ल्ड चैनल और आज की वीडियो में एक सिक्स स्टोरी RCC की बिल्डिंग को एनालाइज और डिज़ाइन करेंगे। मेन एम मेरा डिज़ाइन करने का ये है, ये थोड़ी वीडियो फास्ट होगी जिससे वीडियो की ड्यूरेशन कम रहे। इसमें हम एनालाइज और डिज़ाइन करने के बाद जो डाटा होता है उसका क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले हमने न्यू फाइल कर रहा हूँ मैं, यूनिट दोबारा से चेंज कर रहा हूँ मीटर और किलो न्यूटन। डिफ़ॉल्ट यूनिट मेरी किप्स और पाउंड है, मैं चेंज करना भूल जाता हूँ, कैसे चेंज करते हैं ये बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मैंने एक जॉइंट बनाऊंगा, सबसे पहले मैं यूनिट चेंज करने के बाद मीटर और किलो न्यूटन एक जॉइंट बनाऊंगा मैं ओरिजिन पे, फिर ग्रिड को मैं क्लोज करूंगा, फिर ट्रांसलेट टूल लूँगा मैं। और सबसे पहले ये एक प्लान जो मैंने एज्यूम किया है, है ना, फोर रूम का प्लान है, टॉप व्यू है, पाँच पाँच मीटर के स्पैन के बीम है और फिर हर जॉइंट पर एक कॉलम होगा इस तरह से। कॉलम का size six hundred by six hundred assume कर लिया है और बीम का साइज़ डेप्थ जो है सिक्स हंड्रेड एम एम और विड्थ जो है थ्री हंड्रेड एम एम हमने एज्यूम कर लिया है इसमें, ठीक है। इस प्लान को बनाने के लिए मैंने एक जॉइंट बनाया ओरिजिन पे, उस जॉइंट को मैंने सेलेक्ट किया, फिर मैं ट्रांसलेट टूल पे गया, उससे मैंने एक्स डायरेक्शन में स्टेप्स टू और स्पेसिंग फाइव मीटर लेकर स्टेप टू किए और लिंक पर क्लिक किया और ओके किया, तो ए दो स्पैन बन गए हैं। अब नॉर्मल कर्सर से इसको सेलेक्ट किया और ट्रांसलेट करना है मुझे जेड डायरेक्शन में, two step five metre span same. ये हमारा प्लान बन चुका है। अब इस पूरे प्लान को नॉर्मल कर्सर यानी कि नॉर्मल कर्सर में बीम कर्सर से सेलेक्ट करके दोबारा ट्रांसलेट टूल से हमें ट्रांसलेट करना है वाई डायरेक्शन में और थ्री मीटर जनरल बिल्डिंग की हाइट लेते हैं और सिक्स स्टेप क्योंकि हम सिक्स स्टोरी बना रहे हो, link and okay. Bottom beam को हम डिलीट कर देते हैं और ये हमारे सिक्स स्टोरी अगर हम फ्रंट व्यू में जाके देखें तो ये आपको दिखाई देंगे, रूफ हो गई, तो टॉप फ्लोर और ये इसके बाद फ्लोर्स हैं वन टू थ्री, तो G plus five storey building हम बना रहे हैं। इसमें हमने नीचे वाला काउंट नहीं किया, नीचे वाला काउंट करेंगे इसमें। तो ये जी प्लस फाइव हमारा मॉडल है। नेक्स्ट स्टेप होता है सपोर्ट लगाना। अगर मैं ड्रैग करके नीचे के जॉइंट सेलेक्ट करूँ तो हमारे पीछे के भी जॉइंट सेलेक्ट हो जाएंगे, सारे जॉइंट सेलेक्ट हो जाएंगे। देखो आप फ्रंट व्यू में जाके ड्रैग करके आप सेलेक्ट करेंगे तो सारे जॉइंट्स लग जाएंगे। तो हमने जनरल में प्रॉपर्टी में सपोर्ट में क्रिएट किया है फिक्स सपोर्ट और हमने फ्रंट व्यू किया पहले मॉडल का, फिर सेलेक्ट किए नॉट और उसके बाद असाइन कर दिया हमने फिक्स सपोर्ट को। असाइन फिक्स सपोर्ट लग चुकी है। इसके बाद प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी में गए हम टैब में, फिर राइट साइड में हम डिफाइन रेक्टेंगल शेप, बीम का है आपका 600 डेप्थ और आपका 300 हंड्रेड एम एम विड्थ, और कॉलम है 600 बाई 600। हमने दो प्रॉपर्टी ऐड कर ली हैं। फर्स्ट प्रॉपर्टी को बीम पे अप्लाई करना है तो पहले बीम सेलेक्ट करने होंगे। हमारे पास दो बीम है, एक बीम होता है जो एक्स के पैरेलल होता है और एक जेड के, तो इस सिलेक्ट टूल से हमने दोनों को सिलेक्ट कर लिया और अप्लाई कर दिया। कॉलम वाई के पैरेलल में होता है तो हमने सिलेक्ट टूल में गए पैरेलल टू दी वाई और कॉलम के ऊपर भी हमने अप्लाई कर दी ये प्रॉपर्टी। सपोर्ट लग चुकी है, लो प्रॉपर्टी लग चुकी है। अब आता है नेक्स्ट लोड। एक रेंडर व्यू में आप वीडियो को देखने के बाद, मॉडल को देखने के बाद आप जाइए लोड एंड डेफिनेशन। सबसे पहला लोड होगा आपका डेड, तो डेड लोड बनाने के बाद उसका टाइटल भी डेड ही रखिए, ऐड कीजिए और डेड के ऊपर क्लिक करके ऐड कीजिए सेल्फ वेट, बिल्डिंग का खुद का वेट। सेल्फ वेट हमने ऐड किया, सेल्फ वेट को हम बिल्डिंग को असाइन टू व्यू करेंगे। उसके बाद हम डेड लोड में ऐड करेंगे नेक्स्ट लोड, वो आपका होगा। उससे पहले कौन कौन से होंगे डेड लोड के अंदर, एक तो स्लैब लोड होगा और एक होगा आपका वॉल लोड। अभी इस मॉडल में हम जो डिज़ाइन कर रहे हैं वो बीम और कॉलम डिज़ाइन कर रहे हैं, बीम और कॉलम। तो को बीम के ऊपर स्लैब का लोड तो आएगा, तो स्लैब का लोड तो हमें एज्यूम करना होगा। तो स्लैब का लोड एज्यूम करने के लिए स्लैब की थिकनेस पता होनी चाहिए, जो हमने एज्यूम कर लेते हैं 150 mm। और डेंसिटी क्योंकि RCC की है तो डेंसिटी RCC की 25 होती है किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। और अगर हमें आपको स्लैब का लोड निकालना है तो हम दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में स्लैब का लोड आ जाएगा। वो लोड वो लोड क्योंकि यूडीएल की फॉर्म में लगता है बीम के ऊपर, तो यूडीएल की यूनिट होती है किलो न्यूटन पर मीटर, तो उसके लिए हाइट इनटू थिकनेस 230 mm यानी कि 9 इंची टू ब्रिक वाली वॉल हमने ले ली है। थिकनेस इनटू डेंसिटी 20 एज्यूम कर ली है हमने वॉल की, इससे हमारा वॉल का लोड कैलकुलेट हो जाएगा। तो लोड लगाने से पहले हम स्टैट प्रो का जो कैलकुलेटर है उससे हम लोड कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद हम इस लोड को अप्लाई करेंगे। तो जो लोड निकल के आया है वो निकल के आया 3.75 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर स्लैब का। फ्लोर फिनिशिंग टाइल्स का लोड, जो मार्बल का लोड है 1 kilo newton per metre square assume कर लेते हैं, तो टोटल लोड हो गया हमारा डेड लोड 4.75 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इसी तरह वॉल का लोड हम निकाल रहे हैं तो ये आ रहा है 13.8, तो इसको एज्यूम कर लेते हैं हम 14.14.0 kilo newton per metre square. Wall load की यूनिट क्या है, किलो न्यूटन पर मीटर, सॉरी, तो यूडीएल की फॉर्म, यूनिफॉर्म लोड लेंगे हम, किसके ऊपर लगेगा वो, बीम्स के ऊपर लगेगा, ठीक है। अब हम डेड लोड पर क्लिक करेंगे और ऐड करेंगे। सबसे पहले हम करते हैं फ्लोर लोड। फ्लोर लोड के प्रेशर कितना है हमारा, फ्लोर लोड का आया था निकल के 4.75, नेगेटिव मीन्स डाउनवर्ड, और हमने यहाँ पे यूनिट डाली है 0 टू 118, 18 बिल्डिंग की हाइट है। हम नोट कर्सर से क्लिक करके भी देख सकते हैं बिल्डिंग की हाइट।
क्लोज। अब इसको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब हम ऐड करेंगे यूडीएल। मेंबर फोर्स के अंदर हम वेट माइनस फोर्टीन वॉल लोड उसको ऐड कर लेंगे और फिर उसको किसके ऊपर अप्लाई करना है, क्योंकि सभी वॉल बीम्स के ऊपर बनेगी तो हमें बीम सेलेक्ट करके इसको अप्लाई कर देना है। दरअसल आपको जितने भी फोर्सेस लगा रहा हूँ उनके जो एरो हैं, डायग्राम है, वो थोड़े अजीब से नज़र आएंगे। देखिए यूडीएल का तो दिखाई नहीं दे रहा है, ये है आपका यूनिट की वजह से, ठीक है। तो हम यूनिट या फिर कंट्रोल दबा के आप स्क्रॉल को घुमाएंगे तो भी आपके डायग्राम बड़े हो जाएंगे, या आप यहाँ पे जाके स्केल में अप्लाई इमीडिएटली करके आप यहाँ से पॉइंट फोर्स की वैल्यू को पहले बढ़ा के देखता हूँ, फिर घटा के देखता हूँ क्या किससे क्या फ़र्क पड़ता है। बढ़ाया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, फिर मैं घटाऊँगा, उसके बाद देखते हैं कि यूडीएल के एरो दिखाई देते हैं या नहीं दिखाई देते हैं। अब मैं घटा रहा हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि घटाने से थोड़ा फ़र्क पड़ रहा है, एरो आ रहे हैं, आ रहे हैं जी, एरो का साइज़ बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग जो आपको लगे वो एरो का साइज़ बढ़ाने के बाद इसको क्लोज़ कर दीजिए। उसके बाद हम सेकंड लोड लगाएंगे, लाइव लोड। लाइव लोड के अंदर रेजिडेंशियल बिल्डिंग में लाइव लोड होता है थ्री किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, उसको हम एज्यूम करके लगा देंगे। फ्लोर लोड पैटर्न होगा उसका, ये लग चुका है। अब आप एक लोड कॉम्बिनेशन बनाएंगे, 1.5 dead load plus live load, और कोई लोड नहीं लगाएंगे हम इसमें, क्योंकि हमें जल्दी से इसको डिज़ाइन करके ये देखना है कि आउटपुट काम करना क्या है हमें, जो आउटपुट निकल के आया है। तो हमने ऐड किया, यहाँ पे डिफाइन, यहाँ पे 1.5 dead load plus live load हमने वैल्यू डाली, सॉरी टाइटल डाला हमारा लोड कॉम्बिनेशन का टाइटल। फिर दोनों लोड को हम एरो से राइट साइड ले गए, यहाँ पे factor 1.5, okay, analyse and print all, add, close, analyse, zero error and zero warning, yes zero error zero warning. अब रिजल्ट चेक कर सकते हैं, बेंडिंग में diagram, shear force diagram, deflection diagram और रिएक्शन, आप ये सब चेक कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मैं जिस पे भी क्लिक करता हूँ उसका डायग्राम बहुत बड़ा या छोटा होता है। फिर मैं, मैं कर रहा हूँ वो दिखाई नहीं दे रहा, मैं क्लिक करके कंट्रोल दबाकर माउस के स्क्रॉल को घुमा रहा हूँ, जिससे डायग्राम को हम बड़ा या छोटा कर सकते हैं। पोस्ट प्रोसेसिंग में जाके हम देख सकते हैं रिएक्शंस, ये reactions, dead load, live load और कॉम्बिनेशन की वजह से। अब हमको डिज़ाइन करना है तो डिज़ाइन कंक्रीट कोड सेलेक्ट किया, कोई पैरामीटर नहीं देंगे हम इसमें, वो ऑटोमेटिक ले लेगा। कमांड देंगे एक बी डिज़ाइन बीम का और एक डिज़ाइन कॉलम का, और इन दोनों पैरामीटर को अप्लाई कर देंगे। बीम को डिज़ाइन बीम को बीम के ऊपर और डिज़ाइन कॉलम को कॉलम्स के ऊपर अप्लाई कर देंगे।
उसके बाद एनालाइज कर देंगे। एनालाइज हो चुका है। डबल क्लिक करके आप रिजल्ट देख सकते हैं। बीम पे डबल क्लिक करके एक टैब आ गया कंक्रीट, ये रहा डायग्राम, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्टील। इस तरह कॉलम पे कर सकते हैं। अब इस आउटपुट का करना क्या है, मैं एक मिनट आउटपुट आप जो भी है उसको देख सकते हो, आउटपुट स्टैट आउटपुट में भी देख सकते हो किस बीम में कितना एम एम स्क्वायर में स्टील आया है। लेकिन होता क्या है कि हमारे पास एक स्ट्रक्चर ड्राइंग होती है जिसमें बीम्स के क्रॉस सेक्शन बने होते हैं। उन क्रॉस सेक्शन पर जिस तरह से, एक सेकेंड बस, जैसे कि हमने यहाँ पर रिपोर्ट नोट सेलेक्ट किया, रिपोर्ट में जाके हमने रिएक्शन को ओके कर लिया, तो यहाँ पे एक टेबल आ गई, हमारे हर रिएक्शन पे कितने फोर्सेज हो रहे हैं, मोमेंट सब आ गया। इनको कॉपी करके हम पेस्ट कर सकते हैं। हमारे पे एक्सेल सीट होती है फाउंडेशन डिज़ाइन की, जैसे उसमें पेस्ट करेंगे फाउंडेशन डिज़ाइन हो जाएगी। तो रिएक्शन हमने यहाँ से ले ली और एक्सेल सीट से फाउंडेशन डिज़ाइन कर ली, या फिर इन रिएक्शन से आप स्टैट फाउंडेशन जो सॉफ्टवेयर है उससे भी फाउंडेशन डिज़ाइन कर सकते हो। और यहाँ पे आउटपुट में जाके रिजल्ट में जाके आप डिज़ाइन रिजल्ट में आके हर एक बीम का हमारा रिइंफोर्समेंट डिटेलिंग दिया हुआ है। डबल क्लिक कर जो हम देखते हैं बीम डिटेलिंग, उसमें दिया होता है नंबर ऑफ बार, और हम जब आउटपुट में देखते हैं तो उसमें दिया होता है एम एम स्क्वायर में कितना स्टील यूज़ किया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग फिर रिइंफोर्समेंट डिटेलिंग कर सकते हैं। देखिए मैं बना के दिखाता हूँ। जो स्ट्रक्चर ड्राइंग होती है कुछ तरीके से होती है कि एक बीम के सेक्शंस बने होते हैं, उनमें रिइंफोर्समेंट भी दिखाया गया होता है, पर ये नहीं दिखाया गया होता कि रिइंफोर्समेंट का डाया क्या है और रिइंफोर्समेंट का नंबर ऑफ रिइंफोर्समेंट क्या है, कर्टेलमेंट क्या है। तो वहाँ पे हम स्टैट प्रो से देख देख के रिजल्ट उस ड्राइंग में, जो ड्राइंग जो बनी हुई है वो इसी प्लान की बनी होती है, उसमें हम इनपुट डाल देते हैं कि यहाँ पर इतने बार, यहाँ पर इतने बार डलेंगे और स्टीरअप इतनी डलेगी, मतलब इतना डाया और इतने डाया के इतने नंबर ऑफ बार। यहाँ पे स्टीरअप भी बना लेते हैं, वाइट ले लेते हैं कलर, येलो सॉरी, और ये लिए यहाँ पे इनपुट डाल देते तो फिर वो ड्राइंग जो होती है कंप्लीट हो जाती है, उसमें सारा डाटा आ जाता है कि कौन से बीम में कितना स्टील है और फाउंडेशन की ड्राइंग आ जाती है। फिर उसको हम अप्रूव कराते हैं और साइट पे जाती है, उसी ड्राइंग के अकॉर्डिंग हम स्ट्रक्चर बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस तरह से काम होता है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। व्यू बहुत कम आ रहे हैं, सब शेयर करोगे आप तो व्यू बढ़ जाएंगे, सब्सक्राइब हो जाएंगे। Thank you.